नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इंडियन गाड़नर यूट्यूब चैनल में आज कल ज्यादातर लोग चीटियों की वज़े से बहुत परेशान हैं सबकी क्वैरी आ रही है कि चीटियां गमलों में घर बना रही हैं जिसकी वज़े से पॉसे सूख रहे हैं इसका क्या सॉलूशन किया जाए कई लोग चीटियों के लिए दालचीनी पाउडर, विनेगर, बेकिंग सोडा, राक, हल्दी, आदी का इस्तमाल कर चुके हैं लेकिन इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता एक दो दिन बाद चीटियां अपना काम फिर से शुरू कर देती हैं जादतर लोग चीटियों को पॉधों के लिए अश्या नहीं मानते लेकिन क्या वास्ताव मैं पॉधों के लिए चीटियां हानिका रखें अभी कुछ दिन पहले एक सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उसने कुछ दिन पहले ही गाडनिंग शुरू की है उसके सभी गमलों में चीटियां हैं इस वज़े से उसके सभी पॉधों की पत्तियां पीली होकर गिर रही हैं और सभी पॉधे सूप रहे हैं तो चीटियों को मारने के लिए क्या करना चाहिए जब मैंने उनसे पूछा कि कौन कौन से पॉधे आपके पास हैं तो उन्होंने मुझे जो पॉधे बताए वो सारे समर फ्लावलिंग प्लांट्स थे जो सर्दियों में डोर्मेंसी में चले जाते हैं उनके सारे पत्ते भी पीले होकर गिर जाते हैं और मार्श के बाद उन पॉधों में नई ग्रोश शुरू होती है उन्हें इस बात का पता नहीं था उन्हें नहीं पता था कि डोर्मेंसी क्या होती है बिना जाने उन्होंने सारा आरोब चीटियों पर लगा दिया किसी ने गमले में इतना ज्यादा पानी डाला हुआ था कि उस वज़े से पौधा मर गया था इसकी जिम्मेदारी भी उन्होंने चीटियों को दे दी किसी ने शेड लविंग प्लांट को सूरज की सीधी धूप में रखा हुआ था प्लांट मर गया उन्होंने उसका आरोब भी चीटियों पर लगा दिया और कोई किसी हिल स्टेशन से प्लांट ले कर आया वो दिल्ली के वाइदर में सर्वाइव नहीं कर पाया तो उन्होंने उसकी जिम्मेदारी भी चीटियों पर डाल दी हम इंसानों की एक सबसे वड़ी खासियत यह है कि हम कभी भी अपनी गलती नहीं मानते हम अपनी गलतीयों का दोश भी दूसरों को देते हैं आप अभी देख सकते हैं मेरे अडेनियम के गमले में बहुत सारी चीटिया है और अपने रहने की जगह बनाने के लिए ये गमले की मिट्टी बाहर निकाल रही है चीटिया मिट्टी के अंदर जो रास्ता बनाती हैं उनसे दो फायदे होते हैं पहला तो अगर गमले की मिट्टी का drainage अच्छा नहीं है तो इससे गमले का drainage अच्छा हो जाता है जिसे पानी गमले में रुपता नहीं और root rot की समस्या नहीं होती दूसरी चीज़ चीटियां जो रास्ता बनाती हैं इनसे चीटिया तो निकलती ही है साथ में oxygen को जड़ों तक पहुशने की भी जगह मिल जाती है इससे पौधे की जड़ों को अच्छी मातर में oxygen मिलती है जो पौधे की अच्छी growth के लिए बहुत जरूरी है पौधे में फल लगने के लिए pollination बहुत आवश्यक है मदुमक्या पौधे के लिए जानी जाती है लेकिन आज कल मदुमक्या देखने को भी नहीं मिलती पौधे कब होने की वज़े से भी पेडों पर ज्यादा फल नहीं लग पाते चीटियां यहां भी हमारी मदद करती है वो भोजन की तलाश में एक फूल से दूसरे फूल तक जाती है और अंजाने में पराक करण एक फूल से दूसरे फूल तक पहुँचा कर pollination कर देती है इसलिए अगर आप सूचते हैं कि चीटियां हमारे पौधों के लिए अच्छी नहीं है तो आप गलत है मेरे लगभग सभी गमलों में अलग अलगतर रखी चीटियां है लेकिन किसी की भी वज़य से मेरे पौधों को कोई नुकसान नहीं हुआ जब हम gardening करते हैं तो जरूरी नहीं है अच्छे ही result मिलें कभी कभी कुछ पौधों में फूल नहीं लगते और कुछ पौधों में फल नहीं लगते उसके बहुत से कारण हो सकते है हो सकता है पौधा भी फल लगने के लिए तैयार न हो हो सकता है फल या फूल लगने के लिए परियाप्ट पोशक्तत्व पौधे को न मिल रहे हो पौधे में फल या फूल लगने के लिए अच्छी धूप की जरूरत होती है हो सकता है आपने पौधा अच्छाय में रख रखा हो जादा पानी देने की वज़े से भी फल या फूल शुरुवात में ही पीले होकर गिर जाते हैं तो ऐसे बहुत से कारण हो सकते हैं कि पौधा सूख जाए या उसमें फल या फूल ना लगें हाँ ये बात सच है कि कुछ सैफ सकिंग इंसेक्ट्स जिन्हें रस चूशक कीट भी कहा जाता है जैसे मिली बक्स वो अपने शेरीर से शुगर रिलिस करते हैं शुगर चीटियों के लिए भोजन होता है इस वज़े से चीटियां उन सैफ सकिंग इंसेक्ट्स को दूसरे कीटों से बचाती हैं ताकि उन्हें भोजन मिलता रहे लेकिन हम इन सैफ सकिंग इंसेक्ट्स को वीकली और्गेनिक स्प्रे करके भगा भी सकते हैं और चीटियां जो मिट्टी गमलों से निकाल देती हैं उनको वापस गमले में डालना कोई बड़ी बात नहीं है खेतों में अगर आप देखेंगे तो वहाँ आपको हर जगा चीटियां देखने को मिल जाएंगी अगर चीटिया पौधों को नुकसान पहुचा दी तो खेतों में कोई भी फजल लगी नहीं पाती चीटियां हमारे एकोसिस्टम का हिस्सा हैं उन्हें मार कर एकोसिस्टम को खराब ना करें